हाँ तो यार तो आज की इस वीडियो में लोग बात करने वाले हैं ड्रैगन बॉल हकाई के बारे में। आज की इस वीडियो में बेसिकली मैं करने वाला हूँ Dragon Ball Hakai episode number 18 का रिव्यू। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस इस कहानी क्रेडिट जाता है हकाई इंग्लिश यूट्यूब चैनल को, डिस्क्रिप्शन में आप लोग को उनकी वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो ये सबसे पहले डिस्कस कर लेते हैं लास्ट चैप्टर में क्या हुआ था। लास्ट टाइम सभी ने देखा था पिकलो के सामने थे तीन इन्वेडर्स, उसमें से दो लड़के थे एंड एक लड़की थी। तीनों इन्वेडर्स की अलग अलग स्पेशलिटी थी, अलग अलग एबिलिटी थी, जिनको यूज करके वो बैटल किया करते थे। तीनों हमेशा साथ में ही बैटल किया करते थे because तीनों के जो अटैक थे वो एक दूसरे पे निर्भर थे। एंड पिकोलो को ये बात पता पड़ जाती है, उसको ये चीज पता चल जाती है, एक उस पर चार्ज करेगा, दूसरा उसको बैकअप देगा एंड जो लड़की है वो ओपनिंग ढूंढेगी उसको हिट करने के लिए। एंड because Piccolo को ये बात पता चल गई थी, उसको ज्यादा मुश्किल हुई नहीं तीनों को हराने में, because उसने तीनों का ट्रायो ही तोड़ दिया, उनको नहीं करने दिया जो वो करना चाहते थे एंड इसलिए सबको हरा दिया। तीनों इन्वेडर को हराने के बाद पिकोलो भी चला जाता है डेंडे के टावर पे। अभी सोलह में से दस इन्वेडर हार चुके हैं बट छह अभी भी अर्थ पे बाकी हैं। गाइस अभी एपिसोड नंबर 18 स्टार्ट होता है जिसका नाम होने वाला है Saiyan with the most potential, the son of Goku god of destruction Gohan. Episode 18 start होता है प्लेनेट अर्थ के डेजर्ट एरिया से। गोहान छह रिमेनिंग इन्वेडर्स का पीछा कर रहा था। वो छह इन्वेडर्स डेजर्ट एरिया में जाके रुक जाते एंड लैंड हो जाते। गोहान भी वहीं पर लैंड हो जाता है। इस ग्रुप में चार लड़के थे एंड दो लड़कियां थी। एक इन्वेडर बोलता है, बेवकूफ तू सोच क्या रहा था, या शायद तुझे एहसास ही नहीं हुआ कि तू छह के पीछे अकेला आ गया। गोहान रिप्लाई करता है, मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूँ, अगर तुम हजार भी होते तो भी मुझे फर्क नहीं पड़ता। दूसरा इन्वेडर बोलता है, ये शायद पागल है एंड अपने साथी से पूछता है कि इसकी पावर मेजर करके बताओ। तीसरा इन्वेडर गोहान की पावर मेजर करने लगता है बट उसकी पावर ट्रैकर पे शो नहीं होती। Then जिस इन्वेडर ने पूछा था पावर लेवल का, वो रिप्लाई करता है, मतलब इसकी पावर ट्रैकर पे भी शो नहीं हो रही, ये सच में पागल है। एंड गोहान से उसका नाम पूछता है। गोहान खुद को इंट्रोड्यूस करता है, मेरा नाम है गोहान। पहला इन्वेडर गोहान को सबके नाम बताता है, उसका नाम होता है गेलोव, दूसरों का होता है जकरम, कियोलो, हीलो, ईसा एंड एराकोस। ये सभी इन्वेडर्स सबसे पावरफुल सेलेस्टियल मेज के शिष्य होते हैं। गेलोव बोलता है गोहान को, मैं तेरा ओपोनेंट हूँ, बट गोहान उसको मना कर देता है एंड कहता है, अगर इस फाइट में थोड़ा भी मजा रखना है तो तुम सबको एक साथ फाइट करना होगा। गेलोव गुस्सा हो जाता है एंड बोलता है, हम सब एलिट सिक्सटीन के सबसे पावरफुल वॉरियर्स है और तू सच में सबसे बड़ा बेवकूफ है। मीनवाइल डेंडे के टावर से पिकोलो गोहान से टेलीपैथी करता है। पिकोलो पूछता है, गोहान क्या तुम मुझे सुन सकते हो? गोहान रिप्लाई करता है, पिकोलो क्या हुआ? पिकोलो बताता है, ध्यान से सुनो, तुम्हारे सामने लास्ट छह इन्वेडर्स हैं, बाकी दस हार चुके हैं। मुझे जस्ट पता चला ये लोग इस प्लेनेट पे सबसे पावरफुल वॉरियर्स की एनर्जी कलेक्ट करने आए हैं, जिससे ये ज़ाराट को जगा पाए। ये जानने के लिए कि ये लोग कहाँ छुपे हैं, मैं चाहता हूँ तुम अपनी फुल पावर यूज करो एंड उनको तुम्हारी एनर्जी लेने दो। गोहान टेंस्ड होके पूछता है, पर पिकोलो अगर इनका बॉस जाग गया तो क्या ये डेंजरस नहीं होगा?
हो सकता है पूरा मल्टीवर्स ही खत्म हो जाए। पिकोलो रिप्लाई करता है, जितना हमें पता है सारा God of Destruction से भी ऊपर है, तो तुम्हारी एनर्जी कितनी भी हो इस मॉन्स्टर को जगाने के लिए काफी नहीं होगी। गोहान इन सब बातों को सुनने के बाद पिकोलो का प्लान फॉलो करने के लिए एग्री हो जाता है। पिकोलो से कन्वर्सेशन खत्म करने के बाद गोहान बोलता है, मुझे जस्ट पता चला तुम्हारे सारे साथी हार चुके हैं। गेल ऑफ सरप्राइज हो जाता है एंड कहता है, शायद तूने सही कहा, मुझे उनमें से किसी की भी एनर्जी फील नहीं हो रही। गोहान आगे बोलता है, मुझे ये भी पता चला तुम इस प्लेनेट पे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर की एनर्जी कलेक्ट करने आए हो एंड अगर बिना एनर्जी कलेक्ट किए गए तो शायद तुम नहीं बचोगे। जकरम पूछता है, पर तुझे इन सब बातों से क्या? गोहान रिप्लाई करता है, चलो एक डील करते हैं, मैं तुम्हें वो एनर्जी दूंगा जो तुम्हें चाहिए, पर बदले में तुम इस प्लेनेट पे कभी वापस नहीं आओगे। एराकोस बोलता है, बेवकूफ, तेरी एनर्जी मेरे ट्रैकर पे शो भी नहीं हुई थी, तू हमें क्या देगा? बट गेल ऑफ बीच में इंटरप्ट करता है एंड बोलता है, काम डाउन एराकोस। गोहान, अगर तूने हमें वो एनर्जी दी जो हमें चाहिए तो मैं प्रॉमिस करता हूँ हम इस प्लेनेट पे कभी वापस नहीं आएंगे, पर तू ऐसा करेगा कैसे? गोहान स्माइल करके बोलता है, तुम्हें उस ट्रैकर पे भरोसा नहीं करना चाहिए, सच्चाई तो यह है करंटली इस प्लेनेट का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर मैं हूँ। एराकोस शॉक्ड होके बोलता है, ये नहीं हो सकता। गोहान कहता है, बस देखते जाओ। Then Gohan अपनी एनर्जी कॉन्सेंट्रेट करने लगता है एंड ट्रांसफॉर्म हो जाता है सुपर सेयन में। ये मेरी पहली ट्रांसफॉर्मेशन है जिसको सुपर सेयन बोलते हैं। इस ट्रांसफॉर्मेशन में नॉर्मल स्टेट के मुकाबले मेरी पावर हंड्रेड टाइम्स बढ़ जाती है। एराकोस इंप्रेस्ड होकर बोलता है, अमेजिंग, इतनी पावर पे ये हमें पलक झपकते खत्म कर सकता है। गोहान बोलता है, अब मैं तुम्हें मेरी दूसरी ट्रांसफॉर्मेशन दिखाऊंगा, ऑनेस्टली ये वाली मेरी फेवरेट है। गोहान पावर अप करने लगता है, पूरा प्लेनेट शेक होने लगता है। गेल ऑफ बोलता है, क्या बात है, ये अपनी ऐसी पावर छुपा रहा था। एराकोस, इसकी पावर कितनी है? एराकोस गोहान की पावर मेजर करने का ट्राई करता है बट उसका ट्रैकर गोहान की पावर मेजर नहीं कर पाता। जकरम बोलता है, यकीन नहीं होता किसी मॉर्टल के पास इतनी भी पावर हो सकती है। गोहान फाइनली ट्रांसफॉर्म हो जाता है सुपर सेयन टू में। ये मेरी दूसरी ट्रांसफॉर्मेशन है। इस ट्रांसफॉर्मेशन में मेरी पावर पहले के मुकाबले काफी ज्यादा बढ़ जाती है। जकरम बोलता है, इंप्रेसिव, नॉर्मल स्टेट में तेरी पावर कुछ नहीं थी पर अब इतनी है कि यकीन करना मुश्किल है। But to everyone surprise Gohan बताता है, ये भी मेरी सबसे पावरफुल ट्रांसफॉर्मेशन नहीं है। गेलो बोलता है, इम्पॉसिबल, ये नहीं हो सकता, कोई भी मॉर्टल इस पावर लेवल के ऊपर नहीं जा सकता। बट गोहान स्माइल करता है, अपनी नॉर्मल फॉर्म में वापस आ जाता है एंड यूज करता है अपनी सबसे powerful form ultimate mystic form. सारे इन्वेडर्स इस पावर को देख के बौखला जाते हैं। एराकोस सरप्राइजिंगली एक्साइटेड होके बोलता है, क्या बात है, अगर हम इस पावर को मास्टर ओडिसो के पास लेके जाएंगे तो श्योरली वो हमें प्रमोशन जरूर देंगे। गोहान बोलता है, जल्दी करो वरना मैं अपना इरादा बदल दूंगा। एराकोस एक आर्टिफैक्ट को गोहान की बॉडी में पॉइंट करता है एंड कुछ सेकंड बाद गोहान की पूरी पावर उस आर्टिफैक्ट में चली जाती है। गेल ऑफ लास्ट में बोलता है, सुन, मुझे नहीं पता तू आगे क्या करेगा, पर अगर तू हमारे मास्टर के पीछे जाएगा तो तुझे पहले ही वार्न कर देता हूँ। सेलेस्टियल मेजेस बहुत पावरफुल है एंड उनके पास बहुत पावरफुल स्पेल्स है। गोहान पूछता है, पर तुम मुझे ये सब क्यों बता रहे हो? गेल ऑफ रिप्लाई करता है, हमारी जान ना लेने और इस पावर को देने के लिए एक तरह से thanks समझ ले। Then Gohan भी डेंडे के टावर पे चला जाता है बाकियों के साथ ये प्लान करने के उनका नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। मीनवाइल अर्थ से बहुत दूर एक जगह पे होते हैं सेलेस्टियल मेजेस। ओडिसू बोलता है, तो इस रेल में भी ऐसे वॉरियर्स हैं जिनकी पावर लेवल इतनी ज्यादा है। इंटरेस्टिंग, लगता है जितना सोचा था उससे जल्दी सारा उठ जाएगा एंड ऐसा होते ही ये रेल्म हमारा होगा। ओडिसो अपनी आईज क्लोज करता है एंड इस यूनिवर्स का सबसे पावरफुल वॉरियर ढूंढने लगता है। देन बोलता है शायद मैंने ढूंढ लिया। फ्रीजा ओडिसो की प्रेजेंस फील कर लेता है। ओडिसो को भी पता चल जाता है फ्रीजा ने उसकी प्रेजेंस फील कर ली है, इसलिए वो सीधा फ्रीजा के सामने चला जाता है। फ्रीजा स्केयर्ड होके बोलता है ये फीलिंग ऐसा लग रहा है जैसे खुद की मौत फील कर रहा हूँ, बट अपनी फीलिंग्स को साइड में रख के फ्रीजा एरोगेंटली बोलता है तुझे पता भी है तू किसके सामने खड़ा है। ओडिसो रिप्लाई करता है तू एक म्यूटेटेड डीमन है प्लेनेट विंटर से, तेरा नाम फ्रीजा है, कूलर का छोटा भाई, कोल्ड का बेटा, तो खुद को इस यूनिवर्स का एम्परर बोलता है। करंटली इस यूनिवर्स का सबसे पावरफुल वॉरियर है तू, तुझे सीएन से बहुत ज्यादा नफरत है और सबसे ज्यादा यूनिवर्स सिक्स के God of Destruction Goku से, सही कहा ना? फ्रीजा की बत्ती गुल हो जाती है। फ्रीजा पूछता है तू है कौन, तुझे मुझसे क्या चाहिए? ओडिसो रिप्लाई करता है मैं ओडिसो हूँ, क्रिएशन ऑफ एवरीथिंग के टाइम से एग्जिस्ट करता हूँ। मैं एक ग्रुप जिसका नाम सेलेस्टियल मेजेस है उसको लीड करता हूँ। जल्दी तुम सब मरने वाले हो, बट अभी मुझे बस तेरी एनर्जी चाहिए, ज्यादा हरकत मत करना फ्रीजा बॉय। ओडिसो फ्रीजा की एनर्जी ट्रेन करने लगता है। एनर्जी ट्रेन करने के बाद बोलता है एक्सीलेंट, अब मैं चलता हूँ। ओडिसो फ्रीजा की एनर्जी कलेक्ट करने के बाद वहां से चला जाता है, बट शायद सेलेस्टियल मेजेस को ये बात नहीं पता यूनिवर्स सेवन का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट वॉरियर फ्रीजा नहीं है। एंड गाइस यहाँ पर आके Dragon Ball Hakai episode number 18 complete हो जाता है एंड Dragon Ball हाकाई का जो पहला पार्ट है ना वो भी कंप्लीट हो जाता है। लाइक इससे आगे की कहानी हाकाई इंग्लिश यूट्यूब चैनल पे नहीं है, अभी उन्होंने इतनी ही कहानी बनाई है जिसमें अर्थ के जी वॉरियर्स ने फाइट किया है 16 इन्वेडर्स से। अभी गोकू कितना पावरफुल हो चुका है, वेजिटा की ट्रेनिंग कैसी चल रही है, सेलेस्टियल मेजेस को कौन हराएगा, सारा जागेगा या फिर नहीं जागेगा, जेनो का कोई रोल होने वाला है या फिर ग्रैंड प्रीस्ट का, ये हम सब लोग को बाद में पता चलेगा जब वो स्टोरी बना लेंगे। मुझे इस कहानी के सारे पार्ट्स बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लगे हैं, स्टार्टिंग से लेके एंड तक सभी बहुत ही ज्यादा अमेजिंग थे, सबकी कहानी बहुत ही ज्यादा एंटरटेनिंग थी। गोकू को गॉड क्यों बनाया गया, गोकू इतना ज्यादा पावरफुल हो चुका है एंड अभी गोकू इस लेवल पे जा चुका है तो वेजिटा पीछे बैठने वाला है नहीं, वेजिटा भी ऊपर जाएगा। एंड इवन सारे के सारे जी फाइटर्स का भी हम लोग को इन्वॉल्वमेंट देखने के लिए मिला इस सीरीज में, जो हम लोग को रियल सीरीज में शायद ही देखने के लिए मिलेगा। फिलहाल मैं तो बेसब्री से इंतजार कर रहा हूँ Dragon Ball Hakai का पार्ट टू कब लाएंगे हाकाई इंग्लिश यूट्यूब चैनल पे, जब भी लेके आएंगे आप सभी लोग के लिए जरूर लेके आऊंगा मैं। आप लोग कमेंट करके बताना आपको ये कहानी कैसी लगी और ये भी कमेंट करके बताना अट्ठारह में से आपने कितने पार्ट्स देखे हैं। अगर आपको और पार्ट्स देखने हैं, लाइक आपने पहले मिस कर दिए हैं, तो मैंने प्लेलिस्ट बना दिया है, आप लोग उसमें जाके आराम से देख सकते हो। एंड नेक्स्ट फैन मांगा मुझे कौन सी लानी चाहिए उसके लिए जरूर सजेशन डाल देना। आज की वीडियो में बस इतना ही था कि सब आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल करिए सब्सक्राइब। तो वीडियो में टिल then be good guys.